नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धीरज और स्वागत करता हूं आपका स्टडी डॉट कॉम में। तो आज के इस क्लास में हम लोग Ancient History को आगे बढ़ाते हुए पढ़ने वाले हैं ऋग्वैदिक काल। ओके, सो भाई यहाँ पे हम लोगों ने पीछे के दो लेक्चर्स में पढ़ा। आ, पीछे मैंने सिंधु घाटी सभ्यता का एक लेक्चर बनाया था जो कि लगभग एक घंटे का लेक्चर था, ठीक है। और उसमें मैंने पूरी की पूरी सिंधु घाटी सभ्यता कंप्लीट की थी और ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा चैप्टर था वो, और ये भी है, ठीक है। वो थोड़ा लंबा चैप्टर हो गया था, एक घंटे का हो गया था, तो इस चैप्टर से हम लोग मतलब थोड़ा सा शॉर्ट रखेंगे, मतलब उतना लंबा लेक्चर्स नहीं बनाएंगे, ठीक है। ओके, सो आगे चलिए शुरू करते हैं। देखो ऋग्वैदिक काल क्या होता है, या फिर आप ऐसा कह लो वैदिक काल क्या होता है। वैदिक काल को अंग्रेजी में vedic Period बोला जाता है। तो ये जो vedic Period है ये क्या होता है? जो आपकी हड़प्पा काल थी, मतलब जो सिंधु घाटी सभ्यता थी, आप सबको बताया गया है उसके बारे में, ठीक है। पहले ऐसी मान्यता थी कि लोग जो मतलब एक सभ्यता विकसित हुई, पहले लोग मानते थे कि vedic Period में ही एक सभ्यता का विकास हुआ था, लेकिन बाद में हड़प्पा संस्कृति जब हमारे सामने आई, जो हड़प्पा काल है वो हमारे सामने आया, तो फिर हम लोगों ने ये मान लिया कि भाई नहीं, वैदिक काल से पहले भी एक पीरियड है। तो कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हो कि हड़प्पा काल के बाद में जो एक संस्कृति, एक सभ्यता अस्तित्व में आई, उसी को बोला जाता है वैदिक काल। और ये वैदिक काल नाम से ही पता लग रहा है कि ये वेदों का काल है। ये समय किसका है? ये समय वेदों का है, ठीक है। तो वैदिक काल जो है इसके बारे में हमको जानकारी कहाँ से मिलती है, मतलब किस चीज़ों से हमको पता लगता है कि वैदिक काल भी कुछ काल था, ठीक है ना। तो वैदिक काल की जो जानकारी हमको मिलती है वो जाहिर सी बात है कि इस समय के जो बुक्स थे, ठीक है ना, इस टाइम के जो बुक्स थे, जो वैदिक ग्रंथ थे, उनसे हमको जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है। और ये जो आपका vedic Period है, इसका टाइम पीरियड ये 1500 बीसी से लेकर के 500 बीसी माना जाता है, ठीक है। अगर आपको ये समझ में नहीं आता तो आप हिस्ट्री के शुरू वाले लेक्चर्स देख लीजिए, ठीक है ना, मतलब दो लेक्चर्स पीछे है तो आपका कवर हो जाएगा। तो 1500 बीसी से लेके 500 बीसी तक माना जाता है कि ये vedic Period था। अच्छा, कुछ बुक्स में 600 भी लिखता है, ठीक है ना। तो मतलब पाँच पंद्रह सौ से छः सौ ईस्वी पूर्व अगर लिखे या फिर 500 लिखे तो एक ही चीज़ है, तो उससे कंफ्यूज मत होइएगा, मतलब ये अंतर देखने को मिलता है। एग्जाम्स में भी आए तो अगर कहीं 600 ऑप्शन में है तो आप उसको टिक कर सकते हैं, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अब देखो ये जो आपका vedic Period है इसको दो भागों में बांटा गया, ठीक है ना। Vedic Period को दो भागों में बांटा गया। एक इसका जो शुरू वाला मतलब पार्ट था उसको बोला गया EarlyVedicPeriod, ठीक है ना। और ये लेटर वाला vedic Period मतलब कि जो शुरुआती दौर था उसको बोला गया ऋग्वैदिक काल। और ये ऋग्वैदिक काल का समय कब से कब तक होता है या कब से कब तक था, तो ये था 1500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व, मतलब 1500 बीसी से 1000 बीसी तक जो टाइम पीरियड था उसको बोला गया ऋग्वैदिक काल, ठीक है। इसके बाद जो उत्तर वैदिक काल है वो कब से कब तक रहा, तो उत्तर वैदिक काल जो है ये लगभग 1000 से, ठीक है ना, ये 1000 से 500 या कहीं कहीं 600, तो आप इसको 600 भी बोल सकते हैं। 1000 से 600 ईस्वी पूर्व मतलब बीसी में इसका टाइम पीरियड रहा, ठीक है। और वैदिक ग्रंथ जिनकी हमको जानकारी मिलती है, मतलब इस टाइम की जानकारी जो हमको मिलती है वो वैदिक ग्रंथों से मिलती है। तो ये वैदिक ग्रंथ आखिर लिखा किसके द्वारा गया था, आर्यों के द्वारा, ठीक है। ये आर्य कौन है? अब आजकल के जो भी राजपूत वगैरह जो जातियां हैं, ठीक है ना, मैं खुद भी एक राजपूत हूँ, ठीक है। तो ये जो जातियां हैं ये आप कह सकते हो कि वो आर्य थे उस टाइम के, जो आजकल की ये मतलब जनरल कास्ट हैं, ठीक है। जनरल में मुस्लिम्स वाले कास्ट नहीं, ठीक है ना, आप उनको नहीं ले सकते, ओके, ब्राह्मण नहीं ले सकते, बेसिकली आप राजपूत को ही इसमें रखोगे, ठीक है। तो जिसको आप लोग क्षत्रिय बोलते हैं ना, जिसको आप क्षत्रिय बोलते हैं वही बेसिकली आर्य थे, ठीक है, ओके। अब आर्य जो हैं आपके, ये क्या भारत के मूल निवासी थे या फिर कहीं से आए थे ये, ठीक है, मतलब ये आए कहाँ से थे? तो आर्य जो थे ये भारत के मूल निवासी तो नहीं थे, ठीक है ना, ये कहीं से आए थे। और यहाँ पे ये कहाँ से आए थे इस बारे में अलग-अलग लोग अलग-अलग बातें बोलते हैं, ठीक है ना। कोई बोलता है कि ये, जैसे मैक्स मूलर एक बहुत बड़े विद्वान हैं और ये बोलते हैं कि आर्य कहाँ से आए थे, तो आर्य मध्य एशिया मतलब कि सेंट्रल एशिया से आए थे, ठीक है। बाल गंगाधर तिलक ये बोलते हैं कि आर्य जो है आर्कटिक क्षेत्र से आए थे। अच्छा भाई ध्यान देना कि कोई भी अगर बोलेगा कि ये यहाँ से आए थे तो वो ऐसा नहीं बोलेगा कि वो जो है मतलब ऐसे ही नहीं बोल देगा कि इस एरिया से आए थे, उसने अपना रिसर्च किया होगा तभी कोई बोलेगा, ठीक है।
दयानंद <coughs> सरस्वती जी जो हैं ये बोलते हैं कि आर्य कहाँ से आए थे, तिब्बत से आए थे। इसके अलावे संपूर्णानंद जी हैं, वो बोलते हैं कि सप्त सैंधव प्रदेश से आए थे, ठीक है। इसके अलावा पेनका और हॉर्ट जैसे विद्वान हैं, वो बोलते हैं जर्मनी से आए थे। लेकिन भाई इतने सारे लोग बहुत सारी चीज़ें बोलते हैं। गंगानाथ झा हैं, वो बोलते हैं कि ब्रह्म ऋषि देश से आए थे। तो माना किसको जाए? तो विद्वानों ने, और जो सबसे ज्यादा मत है इस विषय में कि ये आए कहाँ थे, वो मत है मध्य एशिया। तो अगर आपसे आपके एग्जाम में पूछा जाए कि आर्य कहाँ से आए थे, तो आपको टिक करना है कि आर्य सेंट्रल एशिया से आए थे, मध्य एशिया से आए थे, और इन्होंने ही क्या किया था, इन्होंने ही वैदिक ग्रंथों की रचना की थी। देखो शुरू में आपने अगर रामायण देखा हो, आपने महाभारत अगर देखा हो, तो शुरू में जो, जो भी बुक्स थी, मतलब जो भी चीज़ें थी नॉलेज वाली, ठीक है, जो भी दर्शन की चीज़ें थी या जो भी चीज़ें थी, वो सारी की सारी चीज़ें ऐसे ही सुनाई जाती थी, ठीक है। मतलब एक पीढ़ी कोई आई, उसने अगली पीढ़ी को बात बताई, उसने अगली पीढ़ी को बात बताई, तो ऐसे ही चीज़ों को सुनाया जाता था। तो वैदिक साहित्यों में दो तरीके के साहित्य हैं, एक तो श्रुति साहित्य हैं और एक स्मृति साहित्य हैं, ठीक है ना। श्रुति साहित्य में वो साहित्य हैं जो मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी पहले सुनाया जाता था, बाद में इनका संकलन किया गया, बाद में किसी ने इसको लिखा, ठीक है। आगे हम लोग सब कुछ चर्चा करेंगे, आगे सब कुछ डिस्कस करेंगे। और स्मृति साहित्य वो हैं जिसमें आ, समझ लो एक याददाश्त के आधार पे इनमें चीजों को लिखा गया। नाम स्मृति का मतलब ही वही होता है। और दोनों में थोड़ा-थोड़ा अंतर है। जो आपका श्रुति साहित्य है, इसमें एक तो वेद आते हैं, ठीक है, वेदों के अलावा इसमें ब्राह्मण ग्रंथ आते हैं। सब हम लोग बात करेंगे ब्राह्मण ग्रंथ क्या होते हैं, आरण्यक क्या होते हैं, उपनिषद क्या होते हैं। जो आपके स्मृति साहित्य हैं, इसमें वेदांग आते हैं, सूत्र आते हैं, ग्रंथ आते हैं, ठीक है। तो इन सब की हम लोग बात करेंगे और एक एक करके सबको डिस्कस भी करेंगे। और इस चैप्टर में जब हम लोग देखो, सबसे पहले इस चैप्टर को जब हम लोग पढ़ेंगे तो पहले इन वैदिक ग्रंथों को पढ़ेंगे, क्योंकि यही वो ग्रंथ हैं जो इस टाइम का इतिहास बताते हैं, जो vedic Period का इतिहास बताते हैं। तो सबसे पहले हम एक एक ग्रंथों के बारे में पढ़ेंगे, उसमें अगर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखी हुई हैं तो उसको जानेंगे, और उसके बाद हम लोग जानेंगे दोनों पीरियड में, एक तो ऋग्वैदिक काल, इसमें लोग कैसे रहते थे, मतलब लोगों का सामाजिक जीवन कैसा था, लोग यहाँ पे क्या करते थे, उनका आर्थिक जीवन कैसा था, उनका राजनीतिक जीवन कैसा था, उनका धार्मिक जीवन कैसा था, तो एक तो ये जानेंगे। और फिर हम लोग उत्तर वैदिक काल में जानेंगे कि वहाँ पे लोग कैसे रहते थे, वहाँ पे वो क्या-क्या करते थे, वहाँ पे सामाजिक स्ट्रक्चर कैसा था, वहाँ पे आर्थिक स्ट्रक्चर कैसा था, वहाँ पे राजनीतिक स्थिति क्या थी, वहाँ की धार्मिक स्थिति क्या थी, ठीक है ना। तो उसके बाद उसको भी हम लोग जानेंगे। तो ऐसे एक एक करके जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं ये जो ग्रंथ हैं इनके बारे में कि ये ग्रंथ कौन-कौन से हैं। तो देखो वेद, ठीक है ना, वेद जैसा कि आपको पता है वेद कितने हैं, चार हैं, ठीक है ना। वेद कितने हैं, चार हैं। और कौन-कौन से हैं, ऋग्वेद है, सामवेद है, यजुर्वेद है और अथर्ववेद है, ठीक है। तो ये चार वेद हैं आपके। बाकी ऋग्वेद के बारे में डिटेल्स से हम लोग जानेंगे आगे। उपनिषद, उपनिषद कितने हैं, 108 हैं। उपनिषद क्या होता है, उपनिषद का क्या मतलब होता है, इसके लिए हम लोग स्पेशल जानेंगे इन सब चीजों को, ठीक है। तो परेशान नहीं होना है। आरण्यक अभी आपको ये जान लेना है कि ये होते कितने हैं। आरण्यक मतलब होता है ना कि जो रचनाएं जंगलों में की गई, आरण्य का मतलब ही होता है जंगल, तो वैसी रचनाएं जो जंगलों में की गई, ठीक है ना, उसको बोलते हैं क्या, आरण्यक। और ये है तो बहुत सारे, लेकिन इसमें सात जो है वो प्रमुख हैं। तो प्रमुख कितने हैं, सात हैं, या आप ऐसा भी कह सकते हो आरण्यक सात ही हैं, ऐसे भी कह लो, ठीक है ना, ओके। उपनिषद जो है मतलब आप, आपके अगर एग्जाम में आता है आरण्यक कितने हैं तो आप सात ही टिक करोगे, ठीक है, ओके। उपनिषद जो है अभी मैंने बताया, देखो जब वेद जो हो गए ना, वेद की जब रचना हो गई तो वेदों के बाद जिसकी रचना होती है वो है उपनिषद, ठीक है ना। तो चूंकि इन ये वेदों के लास्ट वाले पार्ट हैं, ठीक है ना, इसलिए वेद ये उपनिषदों को वेदांत भी बोला जाता है। बाकी 108 उपनिषद होते हैं और हम लोग उसमें जो इम्पोर्टेंट कुछ हैं जैसे मुंडको उपनिषद है, ईशोपनिषद है, कठोपनिषद है, बृहदारण्यक उपनिषद है, तो उसमें जो जो इम्पोर्टेंट है उनके बारे में थोड़ा-थोड़ा हम लोग जानेंगे। इसके बाद वेदांग हैं, वेदांगों की संख्या कितनी है, 6 है, ठीक है। तो वेदांग कितने हैं, 6 हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे परीक्षा में आएगा कि उपनिषदों की संख्या कितनी है, तो 6 है, सॉरी 108 है। वेदांग की संख्या कितनी है, 6 है। पुराण कितने हैं, 18 पुराण है। स्मृति ग्रंथ कितनी है, स्मृति ग्रंथों की संख्या है 36, ठीक है ना। स्मृति ग्रंथों की संख्या कितनी है, 36 है। और महाकाव्य दो हैं हमारे पास, एक है रामायण और एक है महाभारत, ठीक है ना। तो ये दो महाकाव्य हैं, ओके। दोनों के बारे में आगे हम लोग जानेंगे। वेदों के बारे में हम लोग अगला वीडियो में, अगले वीडियो में इसकी चर्चा करेंगे, क्योंकि अभी वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। आगे हम लोग जानेंगे ऋग्वेद के बारे में, सब कुछ एकदम डिटेल में आपको बताएंगे। तो बने रहिए हमारे साथ। Thank you so much for watching study dot com.